हेलो एंड welcome दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप upstox ऐप के अंदर न्यू bank account को कैसे ऐड कर सकते। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते। इसके लिए आपको सिंपली यहाँ पे upstox ऐप को ओपन कर देना है। upstox ऐप को ओपन करने के बाद नीचे आपको यहाँ पे अकाउंट के ऊपर क्लिक कर देना है। अकाउंट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे my account के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे प्रोफाइल के ऊपर क्लिक कर देना है। प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करने के बाद ये ऑटोमेटिकली आपके ब्राउजर के अंदर ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे न्यू bank account add करने के लिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे माई बैंक डिटेल दिखाई देगा। आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको यहाँ पे ऐड न्यू bank account दिखाई देगा। आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे न्यू bank account यहाँ पे दो तरीके से यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अगर आपका वो नया bank account यहाँ पे आपके किसी भी यूपीआई ऐप के अंदर है तो यहाँ पे काफी अच्छा तरीका है वेरीफाई विथ यूपीआई। आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक करके कंटिन्यू कर देना है, जिससे आपका जो भी यहाँ पे फोन पे गूगल पे का यूपीआई ऐप होगा उसके अंदर आप यहाँ पे डायरेक्टली एक क्लिक में ऐड कर सकते हैं। दूसरा तरीका है कि एंटर डिटेल्स मैनुअली, मतलब यहाँ पे इसके अंदर आपका जो भी अकाउंट नंबर है, आपका नेम, आपका bank account सेविंग है या फिर करंट, और आपका आईएफएससी कोड आपको यहाँ पे खुद से भरना पड़ेगा। यहाँ पे ये तरीका आपको मैनुअली है और दूसरा तरीका यहाँ पे यूपीआई है। यूपीआई तरीका यहाँ पे काफी फास्ट है, जिसके अंदर आपका यहाँ पे डायरेक्टली वेरीफाई हो जाता है। चलिए मैं यहाँ पे यूपीआई तरीके से यहाँ पे न्यू bank account को ऐड कर देता हूँ। आपको यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद जो भी आपका यहाँ पे यूपीआई ऐप है आपको उस ऐप को सिलेक्ट कर देना है और इसे यहाँ पे जस्ट वंस के ऊपर क्लिक कर देना है। जस्ट वंस के ऊपर क्लिक करने के बाद जो भी आपको यहाँ पे bank account add करना है आपको यहाँ पे उस bank account को सिलेक्ट कर देना है। उस bank account को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे वन रुपीज का चार्ज यहाँ पे पे करना होता है। चलिए मैं यहाँ पे पे के ऊपर क्लिक कर देता हूँ और जो भी आपका यहाँ पे यूपीआई आईडी का पासवर्ड है आपको पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमारा ऑटोमेटिकली यहाँ पे बैक आ चुका है। अब आपके यहाँ पे मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, आपको यहाँ पे वो ओटीपी यहाँ पे डाल देना है।
ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ पे सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे हमारा दूसरा bank account add हो चुका है। अब यहाँ पे इसका थोड़ा प्रोसेसिंग में टाइम जाता है और जब भी आपका यहाँ पे प्रोसेस होगा तो आप यहाँ पे इस bank account के ऊपर यहाँ पे पैसे ऐड या फिर विड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो से मदद होती है तो प्लीज उसके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है।